पिछले लेक्चर में हम लोग फाल्गु रिवर पे बात किया थे टोटल कंसेप समझे थे फाल्गु रिवर ओर्जिनेट कहां से होती है कितने एस्टेट से सारी कहाने इस रेलेटेट इस लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं इंडस रिवर पे हैं इंडस रिवर्ट का पुराना नाम सिंधु रिवर है, मतलब सिंधु नदी है, तो सिंपल सी कहानी है, इसका दो नाम याद रखना है, इंडस रिवर्ट या फिर सिंधु नदी, दो इसका नाम है, सिंपल सी बात है, यह ओरिजिनेट कहां से होती है, तो हम लोग जानते है, मा हो के कस्षप और प्यारा से अनलाब का IQ कस्षप कंप्यूटेटिफ पहला बात एर मांद ए जो इंडस रिवर है या फिर सिंधु रिवर है यह दो देश से पास करती है ठीक है एक्चिली दो देश में तीन देश से पास करती है तीबद क्योंकि चाइना का पार्थ है तो याद रखने की बात है कि कितने देश से पास करती है तो तीन देश चाइना इंडिया और पाकिस्तान अगर हम लोग बात करें कि इंडिया के कितने एस्टेट से पास करती है तो यह इंडिया के एस्टेट बात करें तो सीप लदाख है जिससे होकर के पास करती है और यह एक important है कि यह जासकर range और लदाख range के 20 से होते हुए यह follow करते हैं तो हम लोग को याद रखना है कि estate की बात करें तो सीफ एक estate से pass करते हैं P.O.K क्योंकि P.O.K अभी administrative इंडिया के अंडर में नहीं हो पकिसान के अंदर में है तो एक P.O.K के अंदर में अगर हम लोग बात करें इसका major tributes की बात करें तो ए इसका major tributes है जैसे जेलम, चेनाब, राभी, सतलच और ब्यास इसका tributes है जो important है इस सभी पर separate lecture में आपको provide कराऊगा इधर से जो भी tributes इसमें आके आती है इधर से जो भी activities जिसमें आती है दोनों साथ हैं मिलकर के कहां पर Arabian Sea में चले जाती है यह Arabian Sea में जाकर के जहां पर मिलती है जाकर के fall कर जाती है तो ए पाकिस्तान से होते हुए यह जो भी area है वो कहां है पाकिस्तान के अंदर में है अगर हम लोग बात करें कि यह जो इंडस रिवर है सबसे जादा flow इंडिया में करती है पाकिस्तान में करती है तो maximum length जो है इंडस रिवर का वो पाकिस्तान के अंदर में फ्लो करती है यह पाकिस्तान का largest रिवर है याद रखने हैं कि पाकिस्तान का लार्जेस्ट रिवर कौन सा है तो इंडस रिवर सबसे लार्जेस्ट रिवर है और यहाँ यह नेशनल रिवर भी है पाकिस्तान का इंडिया के बात करें तो इंडिया का भी इसका ट्रिब्यूटरिस इंपोर्टेंट हो जाता है क्योंकि प यहाँ पर लिखे हैं इंडस या फिर इसको सेंधोरी पर भी बोलता है अगर हम लोग बात करें इसका ओरिजनेट कहां से होती है तो ओरिजनेट होती है मानसरुवर से मानसरुवर एक लेख है मानसरुवर से ओरिजनेट होती है और याद रखना है मांसरवर से जहां से originate होती है एक glacier से originate होती है उस glacier का नाम है glacier of kailas तो एक glacier of kailas है तो एक kailas range भी है जहां से एक glacier इसका नाम भी क्या है glacier of kailas जहां से originate होती है तो याद रखेगा सिर्फ range भी पूछेगा तो kailas range से originate होती है एक कैलास रेंज के अंदर में कौन सा है मांसुर्वर लेक है जहां से यह ओरिजनेट होती है सिंपल सी कहाने है ओरिजनेट होना मतलब या फिर सोर्च करना तो यह दोनों एक ही बात है यहां से ओरिजन सोर्च लिखे है या फिर ओरीजिन लिखे है तो मांसुर बोल सकते हैं या फिर Celtic go मांसुर को काहा पे जा करके फॉल कर जाती है दूसे बड़ी में दूसरे बड़ी क्या यह Arabian C में जाकर के गिर जाती है यह यहाँ पर लिखे है Arabian C Mouth कहाँ पर Arabian C ठीक है जहाँ पर समाप्त हो जाती है अगर इसका length की बात करें तो length में बड़ा confusion रहता है इसका 3-3 length आपको मिल जाएगा एक तो मिल जाएगा 2880 km और दूसरा इसी को 2880 km को 2900 km आपको मिल जाएगा और एक जगा ऐसा भी मिल जाएगा आपको कैसा तो 380 km इंपोर्टन देखिएगा कभी भी option में एक साथ नहीं देगा ज्यादा तर लोग एए 2900 km तो सभी लोग जानते हैं कि इसका total length है 2900 km actually इसी को round off करके लिखा हुआ 2900 km 2880 को round off किया गया है 2900 km तो important है इसको याद रखेगा option में या तो ये मिलेगा नहीं तो ये मिलेगा ये वाला length आपको दिखा ही नहीं देगा लेकिन NCRT में देखिएगा तो अठाए 306 km आपको मिल जाएगा तो ज्यादा बेटर होता है तो इसी को round off करके 2900 option में दिया रहता है तो ये कहानी आपको याद रखने है यहाँ पे largest river of Pakistan सिंपल सी बात है पहले ही किलियर कर चुके है अगर हम लोग बात करें कि India मेरा कहाँ पर इंटर करती है तो पहला चीस लादाक मेरा काए लाध dedh रही है दाक में चलाए का कि इंटर जो करते है जो करते हैं लदाक में एक छोटा सा सहर यह जहर नहीं छोड़ासा एक कह सकते हैं जिस एरिया में इंटर करती है उसको दाम चौक बोलते हैं तो दाम चौक के पास में इंटर करती है लदाक में इंडिया के अंदर में एग्जिस्ट करता है चिल्लाश कहा है प्योके में ठीक है प्योके में से शिल्लाश के पास से पाकिस्टान में चली जाती है तो इंटर करते तो दामचॉक में और एक्जिस्ट कहा पंदर में यहां पर याद रखना पुरेगा तो फिर तो कोई बात ही नहीं रहता है अब यहां से दखींगो इसको समझेगा यहां से ओरिजनेट होती है कहां से मांसर वर से मांसोर लेक कहां पर है तो याद रखेड है तिभत के अंदर में यहां से और इस टीब्स के बाइन सी निकलती कहां से separate lecture इस फे इतना याद रखे कि निकलती कहां से तो वरी नाग लेक से निकलती है फुलो करते हुए यह कहां पर इंजस्ट रिवर्म लिजाती है उसके बारलचा बारलचा पास के पास से एक निगलती है चेनाम रिवर जो की जाकर किया किसके जहलम से मिल जाती है उसके रोहतांग पास से निकलती है कौण सा रावी रिवर और फिर जा करके जेलम को मिलती है अगर हम लोग बात करें कि इंडिया के अंदर सिर्रे किलो मीटर का लेंद सिंडस का फॉलो करती है तो याद रखेगा 200 अगर हम लोग 2880 km अगर ले रहे हैं तो इसके एकॉर्डिंग 1100 याद रखेगा लगभग 1112 km के आसपास जो है यह लेंथ सिफ इंडिया में फ्लो करती है ठीक है सिफ इंडिया में इतना फ्लो करती है तो ऐसा भी यह कहीं अलग भी मिल सकता है तो इसमें क्य टोटल लेंथ याद रखेगा यह सब सारी कहानी इतना बात आपको समझ में आया इसके बाद हम लोग जो रेवर करने वाले हैं इसके पार्टिकुलर इसके लिवर ले गाए जहलम हो गया चैनाब हो गया इसे ऐसे और फिर साउर्थन का जो भी है नेक्स लेक्टर में हम लो कर के चैनाब हुआगर